आदरणीय भगवान, भारत सरकार की बजट में एक फोकस बड़ी ही क्लियर थी कि उन्हें मेक इन India पर फोकस करना है। इलेक्ट्रिक व्हीकल के कंपोनेंट्स हो गए अथवा अन्य सामग्रियां हो गई, टेक्सटाइल हो गया अथवा श्रिम्प हो गया, उनका भारत में ही उत्पादन बढ़े, उसके लिए सकारात्मक कदम भारत सरकार ने उठाए हैं। जो इनपुट कॉस्ट है, जो इनपुट मटेरियल विदेशों से आते हैं, उन पर कस्टम ड्यूटी घटा दी है ताकि भारत में प्रोडक्शन बढ़ सके। तो भारत की जो मेक इन India थीम थी वो बराबर मजबूत है, आगे बढ़ रही है। उसी का परिणाम है दोस्तों कि आप देख लीजिए टीटागढ़ वैगन ने इटली को अपने कंपोनेंट्स ट्रैक्शन कन्वर्टर एक्सपोर्ट करना चालू कर दिए हैं। इटली में, यूरोप में, America में भारत का रेलवे एक्सपोर्ट बढ़ेगा। अब दिक्कत ये रही जनाब कि रेलवे स्टॉक्स पिटे हुए हैं, चल नहीं पा रहे हैं। तो उसका एक कारण बताया जाता है कि रेलवे सेक्टर में लोगों को उम्मीद थी कि सरकार कैपिटल एक्सपेंडिचर बढ़ाएगी, लेकिन वो नहीं बढ़ाया है। 11 लाख करोड़ का खर्चा है, उसको जस का तस रखा है। इसके लिए लोग बाग अपना मुंह ताले की तरह लटकाए हैं। तो मेरा कहना है कि बजट में अभी भाई साहब छह महीने और बचे हैं, उसके बाद फिर नया बजट आएगा। तो अभी बीच में कैपिटल एक्सपेंडिचर बढ़ाने का कोई मतलब भी नहीं था। मुद्दे की बात दोस्तों यह है कि 11 लाख करोड़ भी कोई छोटा अमाउंट थोड़ी है। अगर वही खर्च हो जाए तो रेलवे स्टॉक्स को ऊपर चढ़ने के लिए मौके मिलते रहेंगे, अच्छी खबरें आती रहेंगी। रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर का डेवलपमेंट नेशनल प्रायोरिटी है। बस ध्यान ये रखना है कि रेलवे स्टॉक्स ऊपरी दाम पर उछाल के बाद नहीं खरीदने हैं। गिरावट के बाद जब मौका आएगा तो मैं अपने क्लाइंट्स को रिकमेंडेशन देता रहा हूं, देता रहूंगा। आपसे निवेदन है, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है लिंक, उस पर क्लिक करके अभी के अभी मेरा क्लाइंट बन जाने की कृपा कर दीजिएगा महोदय।